Hello friend, welcome to my channel mom kids health diary. इस चैनल में मैं प्रेगनेंसी और बच्चों के हेल्थ से रिलेटेड वीडियो पोस्ट करती हूँ। बच्चों की हेल्थ से रिलेटेड वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे सबसे पहले इसकी नोटिफिकेशन आपके पास पहुँचेगी।
फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाली हूँ बच्चों के लिए नींद क्यों ज़रूरी है। बच्चों को स्वस्थ रखने के लिए नींद बहुत ज़रूरी है। जितना उनके लिए खाना ज़रूरी है, उतना ही उनके लिए सोना ज़रूरी है। बच्चे के संपूर्ण शारीरिक और मानसिक विकास के लिए नींद बहुत इम्पॉर्टेंट होती है। आइए जानते हैं इस वीडियो में नींद के महत्व को और कितनी ज़रूरी है नींद आपके बच्चे के लिए। नींद की ज़रूरत क्यों होती है? बच्चे के ग्रोथ के लिए नींद बहुत इम्पॉर्टेंट है। बच्चे के हार्ट को स्वस्थ रखने में, इम्यूनिटी को बढ़ाने के लिए, मस्तिष्क के डेवलपमेंट के लिए, बच्चों का वेट सही रखने के लिए, कंसंट्रेशन और याददाश्त को बढ़ाने के लिए। क्या होगा अगर आपका बच्चा सोए नहीं तो? बच्चे का हेल्थ खराब रहने लगेगा, कंसंट्रेशन की कमी होने लगेगी, बच्चे का वजन या तो बढ़ने लगेगा या तो कम हो जाएगा, बच्चे का विकास अच्छे से नहीं हो पाएगा, बच्चा अपना थॉट्स दूसरों के साथ ठीक ढंग से व्यक्त नहीं कर पाएगा, बच्चे का आईक्यू कम हो जाएगा, बच्चा चिड़चिड़ा हो जाता है और थकान में रहने लगता है। माता पिता के लिए सुझाव, बच्चे के लिए सोने का अच्छा रूटीन बनाएं और उसको फॉलो करवाएं। ध्यान दें बच्चा अच्छे से आठ से दस घंटे की अच्छी नींद ले। दिन में कम से कम एक से तीन घंटा सोए। सोने से पहले कम से कम तीस से पैंतालीस मिनट पहले टीवी और लैपटॉप बंद कर दे। दिन में बच्चे के साथ जमकर खेले, इससे बच्चा थकेगा और उसे अच्छी नींद जल्दी आ जाएगी। कब जाए डॉक्टर के पास अगर आपका बच्चा सोए नहीं तो? नींद न आने के ज़्यादातर मामलों में बच्चे के डेली रूटीन या सोने की आदतों में बदलाव लाकर नींद की समस्या को दूर किया जा सकता है। लेकिन यदि यह शिकायत एक एक महीने से ज़्यादा है तो आपको डॉक्टर से संपर्क कर लेना चाहिए। समस्या चाहे फिजिकल हो या मेंटल, दोनों ही भयंकर रूप ले सकती है यदि समय पर इलाज ना किया जाए तो। अगर ये इन्फॉर्मेशन आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को।